उसका एक गाना था सर, सकी सहीयां तो खूब ही कमात है, महंगाई डायन खाय जात है आज इस गाने के लिरिक्स सार्थक होते नजर आ रहे हैं सर मैं पंजाब सूबे से आता हूँ, एक खेती प्रधान सूबा है सर और पंजाब का किसान, देश का किसान, महंगाई की डबल मार जेल रहा है एक मार किसान की as a producer और दूसरी मार किसान की as a consumer फूड प्रोडक्शन की cost पिछले एक साल में सर, करीब करीब 21 प्रतिशत बड़ी है यानि की किसान की cost बढ़ गई फूड प्रोडक्शन की लेकिन उसकी आए जिसका वादा था कि MSP दुगनी करेंगे आए बढ़ाएंगे वो उस रेट पे नहीं बरी जिसके चलते आज देश का किसान as a producer महंगाई के बोज चले दबता जा रहा है दूसरा देश का किसान as a consumer भी सर क्योंकि मैं पंजाब से आता हूँ आज कहीं बाजार में कुछ भी खरीदने जाता है तो महंगाई की मार जेलता है और मैं बता हूँ आपको सर ये शायद आजाद भारत के इतियास में पहली बार हो रहा है जब भारत देश की rural inflation भारत देश की urban inflation से ज़ादा है यानि कि शेहरों में रहना सस्ता है गाउं में रहने के मुकाबले और आप जानते हैं ये देश ये देश वो देश है सर जहां पर maximum आबादी रूरल आबादी है सर, inflation को taxation without legislation भी कहा गया यानि कि ये वो महंगाई ये वो कानून है जो बिना कानून के सरकार हम लोगों पर tax लगाती है ये वो माना जाता है और सर, जैसे रावण के 10 सर थे भारत की महंगाई के 7 सर है मैं साथ कोंके साथों पर आदा आदा मिनट बोलना चाहूँगा आप जितना टाइम दे दें सर पहला है उर्जा पर tax, energy taxation दूसरा कारण, service inflation जो नजर नहीं आती सर लेकिन महसूस होती है तीसरा है सर, GST का बोज चौथा है, लागत बढ़ाने वाली महंगाई यानि कि cost pool inflation चौथ पांचवा है सर, बढ़ती महंगाई, घड़ती कमाई यानि कि हमारी आमदनी उस दर पे नहीं बढ़ रही जिस दर पे भारत की महंगाई बढ़ रही है छटा point, गिरता हुआ रुपया और साथवा point सर, corporate और सरकार की सांट गाट सर, energy tax जो crude oil पे लगता है, petrol पे लगता है, diesel पे लगता है ये भारत में दुनिया के मुकाबले सबसे ज़ादा है और जिसके चलते, आज कोईले की बात हो, petrol की बात हो सारा बोज, cascading impact के तहरे देश के आम आदमी पर डाला जा रहा है मैं बताना चाहूंगा सर, कि जब भारती जंता पार्टी की 26 मही 2014 में सरकार बनी थी तब अंतरास्तिय बाजार में कच्छा तेल 108 डॉलर पे बिकता था सर, प्रती बैरल वो 20 अपरेल 2020 को 108 डॉलर प्रती बैरल से घटकर एक डॉलर पर आ गया इतना घट गया, लेकिन सर, उसका जो फाइदा था, लाब था, वो देश के गरीब आदमी को नहीं सौपा गया और मेरे सवाल के जवाब में सदर में मुझे जवाब दिया गया सर, कि 2016 से लेकर 2022 के बीच में सरकार ने 16,00,00,000,00 करोड रुपे कमाए है, अग्साइस जूटी बढ़ा बढा कर बढ़ा कर, पेट्रोल पर 80 बार और डीजल पर में GST का जो बदन सबा में वकारत सारोड नहीं सर आप you count this as my maiden speech sir that's no problem sir just let me speak sir please permit me sir please there is no time sir GST का call another 14 people give me a few minutes sir I am I I beseech you sir I beseech you I seek your indulgence sir sir GST जिसे गरीब शोशन tax की नाम से भी आज इस देश में जाना जाता है यह tax सरकार क्यों नहीं कम करेगी क्योंकि sir जैसे जैसे महंगाई बढ़ती है वैसे वैसे GST की collection सरकार की बढ़ती है अगर कोई चीज आज 100 रुपे की विक्ती थी वो 1.500 रुपे की होती है तो 1.500 रुपे पे GST की दर लगती है यानि कि सरकार का खजाना बढ़ता है तो सरकार की मंचा कभी हो ही नहीं सकती महंगाई कम करने की एक बड़ा मतपून पॉइंट है सर जिसके चलते आटा दाल चावल पे तो उन्होंने लगाया सर जीएस्टी आम आदमी को और गरीब करने की कोशिश करी लेकिन मैं जिस धर्ती से आता हूं सर पंजाब से वहां पर सर अमरिच सर गुरूओं की नगरी माना जाता है पवित्र धर्ती माना जाता है वहां पर सर जितने भी सराय हैं जितने भी अकॉमटेशन सेंटर्स हैं उन पर भी जीएस्टी लगाकर आज औरंग्जेब के जज़िया टैक्स वापिस लाने का काम बाचपा की सरकार ने किया है प्रवारती जनता पार्टी के सदध से विपक्ष में थे तो वो कहा करते थे कि जब रुपिया गिरता है तो भारत की साख गिरती है आज रुपिया 180 के पार हो गया है सर पुरानी सरकारों ने रुपिये को senior citizen बनाया था current सरकार ने 80 पार करके उसे मार्डर्शक मंडल में पहुंचा दिया है और आज सर जिसके चल्ब पर प्रागवा यूजर प्रागवा यूजर फूचर एंक सर फॉलो इड़ एंस अंदेन आगवनी और डिवार्शक प्रागवा इफसा